किसान भाइयों नमस्कार, मेरा नाम है पंकज तिवारी और आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube channel Pankaj Ki kisan pathshala। किसान भाइयों, अभी फरवरी का महीना चल रहा है और फरवरी के महीने में जो है आम के पौधे में बौर आना शुरू हो जाता है। तो ये जानकारी किसान भाइयों उन किसानों के लिए है जिन किसानों के पास आम का पेड़ है, एक दो पेड़ है या पूरा का पूरा बगीचा है। किसान भाइयों, जिनके पास आम का एक दो पेड़ होता है, अक्सर क्या होता है कि उसमें आम के पेड़ में बौर नहीं आता है। तो किसान भाई ऐसा मान लेते हैं कि एक साल फल आता है और एक साल फल नहीं आता है, लेकिन ऐसा नहीं है। जिन किसान भाइयों के पास आम का बगीचा होता है उनके बगीचे में हर साल जो है वो फल आता है। तो इसका क्या कारण है? इसका कारण यही है कि किसान भाई कुछ दवाओं का इस्तेमाल करके अपने पौधे में फल ला सकते हैं। अभी बहुत गोल्डन टाइम चल रहा है दवा डालने का, तो जिन किसान भाइयों ने अपने आम के पौधे में दवा नहीं डाली है और जिन किसान भाइयों के आम के पेड़ में अभी बौर नहीं आया है, अभी मंजरी नहीं आई है, वो किसान भाई इस वीडियो को पूरा देखें, बहुत सही जानकारी मिलने वाली है। किसान भाइयों, आम का फल एक रसीला फल है जो भारत में फलों का राजा माना जाता है और आम का फल एक भारतीय फल है। आम भारत में ही पैदा हुआ था, इसके बाद वो कुछ देशों में जो है उसका निर्यात हुआ और बहुत सारे देशों में आम का पौधा यहाँ भारत से जाके आम का पौधा और बहुत सारे देशों में चला गया और वहाँ भी आम का फल पैदा होने लगा। तो किसान भाइयों, आइए जान लेते हैं कि आम के पेड़ में ऐसे किस प्रकार की दवा का हम इस्तेमाल करें जिससे कि हमारे आम के पेड़ में खूब ज़्यादा से ज़्यादा बौर आए और ज़्यादा से ज़्यादा फल लगें। किसान भाइयों, इंसेक्टिसाइड आता है एक क्यूनाल फास ढाई सौ एम एल लेना है और एक आता है लेमडा, जो आप स्क्रीन पर भी देख रहे हैं, लेमडा आता है, उसको लेना है सौ एम एल और डब्ल्यू डी जी सल्फर लेना है पाँच सौ ग्राम। इन तीनों दवाओं को 200 लीटर पानी में मिला के खूब बढ़िया से उसको मिला लीजिए। उसके बाद इससे पूरे पेड़ की बढ़िया से धुलाई कर दीजिए, जिससे कि उसमें जो भी कीट रहेंगे, जो भी उसमें जो है छोटे-छोटे कीड़े होते हैं, वो सारे कीड़े जो है ख़त्म हो जाएंगे। और जो आप डब्ल्यू डी जी सल्फ़र डालेंगे, सल्फ़र जो होता है वो फूल आने में पौधे की मदद करता है और ये फंगिसाइड होता है, ये फफूंदनाशक होता है। तो इन तीन दवाओं का प्रयोग अगर आप अपने खेत में आम के पेड़ में करते हैं तो आपके आम के पेड़ में बहुत ज़्यादा बौर आने की संभावना हो जाएगी। एक चीज़ ध्यान रखना है कि बौर आने के बाद इस दवा का प्रयोग नहीं करना है। इस दवा का प्रयोग बौर आने से पहले करना है। बौर आने के बाद किस प्रकार की दवाओं का प्रयोग करना है, ये जानकारी हम आपको नेक्स्ट वीडियो में देंगे। किसान भाइयों, ये जानकारी आपको कैसी लगी ये कमेंट बॉक्स में लिख के ज़रूर बताना। और यदि आपने अपने पौधे में किसी प्रकार की दवा डाला है तो कमेंट बॉक्स में उसको, उसका जिक्र भी आप ज़रूर करना। सभी किसान भाइयों को नमस्कार, धन्यवाद। फिर मिलते हैं एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए राम राम।